ओम शांति। सुनते हैं सेवन्थ मार्च 82 के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है, संकल्प की गति धैर्यवत होने से लाभ। आज की मुरली में बाबा ने मनुष्य आत्मा को परखने की क्या प्रयत्न करते और बाप दादा क्या करते। फिर बाबा ने भाग्य की एनर्जी वेस्ट करना किसे कहेंगे। फिर बाबा ने रूहानी इंजेक्शन लगाना एवं ग्लूकोज चढ़ाना किसे कहें। साथ साथ बाबा ने लास्ट कौन से संकल्प ने बच्चों को हीरे तुल्य और कौन से संकल्प ने मास्टर सर्वशक्तिवान बना दिया। तो आओ सुनते हैं सात मार्च बयासी की अव्यक्त वाणी, संकल्प की गति धैर्यवत होने से लाभ। आज बाप दादा अपने एक बाप दूसरा ना कोई, ऐसे एक नामी एक रस स्थिति में स्थित होने वाले स्मृति स्वरूप बच्चों से मिलने आए हैं। हरेक बच्चे के मर्जीवा जन्म की श्रेष्ठ रेखाएं बाप दादा देख रहे हैं। आजकल की दुनिया में विशेष हस्त रेखाएं देखने से आत्मा के भाग्य का वर्णन करते हैं, वह गुण कर्तव्य की श्रेष्ठता का वर्णन करते हैं। लेकिन बाप दादा हस्त रेखाएं नहीं देखते हैं। हरेक बच्चे के मुख, नैन और मस्तक, इन द्वारा हरेक की स्पीड और स्टेज की रेखाएं देख रहे हैं। वैसे भी फेस द्वारा ही मनुष्य आत्मा को परखने की कोशिश करते हैं। वे लोग देह अभिमानी होने के कारण स्थूल बातों को चेक करते हैं। बाप दादा मस्तक द्वारा स्मृति स्वरूप को देखते हैं, नैनों द्वारा ज्वाला रूप को देखते हैं, मुख की मुस्कान द्वारा न्यारे और प्यारेपन की कमल पुष्प समान स्थिति को देखते हैं। जो सदा स्मृति स्वरूप रहते उनकी रेखाएं सदा मस्तक में संकल्पों की गति धैर्यवत होगी।
किसी भी प्रकार का बोझ नहीं होगा, प्रेशर नहीं होगा। एक मिनट में एक संकल्प द्वारा अनेक संकल्पों को जन्म नहीं देंगे। जैसे शरीर में कोई भी बीमारी को नब्ज की गति से चेक करते हैं, ऐसे संकल्प की गति यह मस्तक की रेखा की पहचान है। अगर संकल्प की गति बहुत तीव्र गति में है, एक से एक, एक से एक संकल्प चलते ही रहते हैं, तो संकल्पों की गति अति तीव्र होना यह भी भाग्य की एनर्जी को वेस्ट करना है। जैसे मुख द्वारा अति तीव्र गति से और सदा ही बोलते रहने से शरीर की शक्ति व एनर्जी वेस्ट होती है। कोई सदा बोलते ही रहते हैं, ज़्यादा बोलते हैं, जोर से बोलते तो उसको क्या कहेंगे? क्या कहते हो? कहते हो ना धीरे बोलो, कम बोलो। ऐसे ही संकल्पों की गति रूहानी एनर्जी को वेस्ट करती है। सभी बच्चे अनुभवी हैं। जब व्यर्थ संकल्प चलते हैं तो संकल्पों की गति क्या होती है? वह एनर्जी वेस्ट करता है और वह एनर्जी बनाता है। व्यर्थ संकल्प की तेज गति होने के कारण अपने आप को शक्ति स्वरूप कभी अनुभव नहीं करेंगे। जैसे शरीर की शक्ति गायब होने से वर्णन करते हो ना कि आज हमारा माथा खाली खाली है, <laughs> ऐसे आत्मा सर्व प्राप्तियों से अपने को खाली खाली अनुभव करेंगे। जैसे शारीरिक शक्ति के लिए इंजेक्शन लगाकर ताकत भरते हैं व ग्लूकोज की बोतल चढ़ाते हैं, ऐसे ही रूहानियत से कमजोर आत्मा पुरुषार्थ की विधि स्मृति में लाती है। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूं। आज मुरली में बाप दादा ने क्या-क्या पॉइंट सुनाए, व्यर्थ संकल्प का ब्रेक क्या है, बिंदी लगाने का प्रयत्न करना तो यह हुआ इंजेक्शन लगाना। ऐसे पुरुषार्थ की विधि के इंजेक्शन द्वारा कुछ समय शक्तिशाली हो जाते हैं। वह विशेष याद के प्रोग्राम्स द्वारा व विशेष संगठन और संघ द्वारा ग्लूकोज चढ़ा लेते हैं।
लेकिन संकल्प की गति फास्ट के अभ्यासी थोड़े समय की शक्ति भरने से कुछ समय तो अपने को शक्तिवान अनुभव करेंगे, लेकिन फिर भी कमजोर बन जाएंगे। इसलिए बाप दादा मस्तक की रेखाओं द्वारा रिजल्ट देखते हुए फिर से बच्चों को यही श्रीमत याद दिलाते हैं <clears throat> कि संकल्प की गति अति तीव्र नहीं बनाओ। जैसे मुख के बोल के लिए कहते हैं कि दस शब्द की बजाय दो शब्द बोलो, दो शब्द ही ऐसे समर्थ हों जो सौ बोल का कार्य सिद्ध कर दें। ऐसे संकल्प की गति, संकल्प भी वही चले जो आवश्यक हो। संकल्प रूपी बीज सफलता के फल से संपन्न हो, खाली बीज ना हो जिससे फल ना निकले। इसको कहा जाता है सदा समर्थ संकल्प हो, व्यर्थ ना हो। समर्थ की संख्या स्वतः ही कम होगी, लेकिन शक्तिशाली होगी, और व्यर्थ की संख्या ज्यादा होगी, प्राप्ति कुछ भी नहीं। व्यर्थ संकल्प ऐसे समझो जैसे बट का जंगल, जो एक से अनेक स्वतः पैदा होते जाते हैं और आपस में टकराकर आग लगा देते हैं और स्वयं ही अपनी आग में भस्म हो जाते हैं। ऐसे व्यर्थ संकल्प भी एक दो से टकराकर कोई ना कोई विकार की अग्नि प्रज्वलित करते हैं और स्वयं ही स्वयं को परेशान करते हैं। इसलिए संकल्प की गति धैर्यवत बनाओ। इस मर्जीवे जन्म का खजाना कहो व विशेष एनर्जी कहो, वह है ही संकल्प। मर्जीवे बनने का आधार ही शुद्ध संकल्प है। मैं शरीर नहीं आत्मा हूं, इस संकल्प ने, ध्यान से सुनना, मैं शरीर नहीं आत्मा हूं, इस संकल्प ने कौड़ी से हीरे तुल्य बना दिया। और मैं कल्प पहले वाली आत्मा हूं <clears throat> और मैं कल्प पहले वाला बाप का बच्चा हूं, वारिस हूं, अधिकारी हूं। इस संकल्प ने मास्टर सर्वशक्तिवान बना दिया।
तो खजाना भी यही है, एनर्जी भी यही, तो संकल्प भी यही है। विशेष खजानों को कैसे यूज किया जाता है, ऐसे अपने संकल्प के खजाने को, एनर्जी को पहचान ऐसे कार्य में लगाओ, तब ही सर्व संकल्प सिद्ध होंगे और सिद्ध स्वरूप बन जाएंगे। समझा? आज क्या करना है? <laughs> रेखाएं देखी, कम सोचो, अर्थात सिद्धि स्वरूप संकल्प करो। ऐसी रेखा वाले सदा बेगमपुर के बादशाह होंगे। मुख से सदैव महावाक्य बोलो। महावाक्य गिनती के होते हैं। जैसे महान आत्माएं गिनती की होती, आत्माएं अनेक होती और परमात्मा एक होता है। तो दोनों एनर्जी संकल्प की और वाणी की व्यर्थ खर्च नहीं करो। महावीर महारथी अर्थात मुख द्वारा महावाक्य बोलने वाले, बुद्धि द्वारा सिद्धि स्वरूप संकल्प करने वाले, यह निशानी है महावीर व महारथी की। महावीर महारथी अर्थात मुख द्वारा महावाक्य बोलने वाले, बुद्धि द्वारा सिद्धि स्वरूप संकल्प करने वाले, यह निशानी है महावीर व महारथी की। ऐसे महारथी बनो जो कोई भी सामने आए तो यही इच्छा रखे कि महान आत्मा मेरे प्रति श्रेष्ठ संकल्प सुनाए, आशीर्वाद के दो बोल बोले। आशीर्वाद के बोल सदा कम होते हैं। तो आप महारथी महावीर देव आत्माएं, भक्तों की पूज्य आत्माएं हो। सदा संकल्प और बोल से आशीर्वाद के संकल्प और बोल बोलो, अमृतवाणी बोलो, लौकिक वाणी नहीं। अच्छा, सदा महान संकल्प द्वारा स्वयं को सर्व को शीतल बनाने वाले, वाणी द्वारा सदा आशीर्वाद के बोल बोलने वाले, ऐसे श्रेष्ठ रेखाओं वाले सदा श्रेष्ठ आत्माओं को, महान आत्माओं को, देव आत्माओं को, पूज्य आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो ये थे प्यारे बाबा के कि हमारे संकल्पों की स्पीड भी कम होनी चाहिए और हमारे वचन भी बिल्कुल सिद्ध वचन होने चाहिए, महावाक्य होना चाहिए। अच्छा, ओम शांति।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है, जरूर देखें, कोई भी मिस ना करे।